संदीप ने अपनी मा के कहने पर गाउं में शादी कर ली थी। लड़की का नाम था सुलीता। मा का कहना था एकदम मौडन बहु नहीं होनी चाहिए। लेकिन उन्हें नहीं पता था कि गाउं से आने वाली बहु सुन्दर शुशित होगी। और उसको गाउं से बाहर भी नि प्रूल नहीं आफिस जाता है। मा से नहीं अपनी बीवी से टिफिन मांगा कर। ओकी मा। सुनिता टिफिन ले आओ। एची लो टिफिन। इसके अंदर पिष्टा डाल दिया है। पिष्टा? पिष्टा क्यों? साथ्षी ने बोला था ना कि आपको पिष्टा बहुत पस है। ओहो मैंने पिष्टा नहीं पास्ता बोला था पास्ता। पास्ता? कई होता है पास्ता? अरे वेची तू रहने दे मैं बना दूँगी। अच्छा किया कि पाउभाजी बनाने का नहीं बोला। वन्हा किसी के पाउँ बना देती है। सुनिता को बुरा लगता है लेकिन उसकी नादान हरकते कम नहीं होती। ऐसी ही एक दिन। अरे तुमने ये क्या लगा रहा है? अरे आपो फूस फूस करकी लगाते हैं ना वही। दियो? का दियो? किसको दियो? अरे वही ना जिससे खुश्बू आती है। हाँ हाँ सही पक रहे हैं। अच्छा लेकर तो आना कॉंसर्ट यो लगा रहा है तुमने। अभी लेकर आते हैं जी। संदीप की बात मान कर सुनिता अंदर से खुश्बू वाला फुस फुस लेकर आती है। ओ-म जी। ओ-म जी मतलब ओ-माई गनेश ना। अरे ओ-म जी छोड़ो और ये खुश्बू वाला फुस फुस के बात कर रही थी तुम। हाँ इसी की फिर से सही पकड़े हैं। अरे देवी लेकिन आप सही नहीं पकड़े हैं ये डियो नहीं है। डियो नहीं है तो क्या लियो है। अरे ये रूम प्रेश्टर है जिसको कमरे में छिड़कते हैं खुद पर नहीं। कोई बात नहीं मा कहती थी आत्मा किराएदार है शरीर एक किराए का कर्ब। हम शरीर पे ये डाल लिए तो क्या फर्क पड़ जाएगा। अरे बहु ओ बहु मेरे लिए फल दो लिया फिर मैं बाजार जाओंगी। सुनीता अपनी सास के लिए फल लेकर आती है। अरे बेटा पपीता तर्बूज और सेब फल ऐसे कैसे खा लूँ काट कर तो लिया। मा जी मेरे गाउं में तो खेट से उठा के सीधा खा लेते हैं। अरे ये तेरा गाउं नहीं है ना। अरे संदीप तु ही कुछ समझा दे ना इसको बेटा। मैं कैसे समझाओ मा ये तो माइक्रोवेव को भी भट्टी बोलती है। कल मैंने बोला हाई कैसे हो तो बोलती है। किसी को हाई नहीं लगानी चाहिए। अरे सुनीता तेरा क्या होगा। अभी तो कैसे बताओं मा जी। अभी हम कुछ करेंगे फिर पता चलेगा क्या होगा। लड़का या लड़की। ये बगवान कहां से आ गई है। रामपूर से जी आपी तो लेकर आए थे मुझे। आरा मुझे माफ कर दो। पहले कोई गलती तो करिये जी। आपकी तो शारी गलती माफ कहतेंगे हम हाँ। अरे बहु मेरे बात सुन। फल यानि की फ्रूट जब भी लाए ना तो काट कर लाना ठीक है। जी ठीक है माजी फल यानि फ्रूट यानि काट की लाऊंगी। सुनीता रोज ही कोई ऐसी हरकत कर देती जिसकी वज़ा से उसे घर में दो बाते सुनने पड़ती। एक दिन। मा मेरे बॉस घर पर आने वाले है शाम को। उनका बज्जे है। फैमिली साथ नहीं रहती उनके। तो यही पार्टी कर लेंगे। उनको अच्छा लगा तो शायद मेरा प्रमोशन भी हो जाएगा। मैं ना फ्रूट केक लाकर फ्रिज में रख दूँगी और तेरे साथ आज खाना मैं बनाओंगी ताकि जब सहाब आए तो खाने में कोई गड़ बनना हो। शाम को जब सारी तयारिया हो जाती है संदीप के साथ बड़े सहाब भी घर आते हैं। आप फ्रूट केक तो ले आना बहू फिर खाना खाएंगे। औरे औरे इस सब की क्या जरूरत थी आपने बुलाया वही काफी है। सर आपका परिवार शहर में नहीं है तो हम ही आपके परिवार जैसे हैं सर। इतने में ही सुनीता फ्रूट केक ले कर आती है और बड़े सहाब की टेबल पर रंग देती है और जैसे ही केक के ऊपर का बॉक्स हटाती है। ओहू ये क्या है केक तो कटा हुआ है। मैं तो ऐसा नहीं लाई थी। आप मुझे साबाशी दे सकती है माजी। मैंने ही केक काट दिया। आपने कहो था ना फ्रूट यानि हमेशा काट की लाना। तो फ्रूट केक भी तो फ्रूट ही है ना तो मैंने पहली ही काट लिया। होना में समझदार। अरे बहु ये क्या किया। केक हमेशा वही काटता है जिसका जिनम दिन होता है। तुझे एक बाद भी समझ नहीं आती। एक नमबर की बेवकूफ है। पूरा माहूल बिगड चुका था। संदिप को लगने लगा था कि साहब उसे प्रमोशन तो दूर की बात है कहीं डिमोशन ना दे दे। लेकिन साहब बीच में ही बोल पड़ते हैं। अरे अरे कोई बात नहीं। ये इनकी बेवकूफी नहीं है। इनका भूलापन है। बेटा आप कहां से हो। रामपूर गाउं से। अरे वह गाउं से। फिर तो आपके गाउं में ताजे फल और सबजियां मिलते होंगे। हाँ सही पगड़े हैं। हम तो कारते भी नहीं सीधा खा लेते हैं। अम मैं न एक बार तुम्हारे गाउं घूमने जरूर चलूँगा। क्यों संदीप ले चलोगे न। मुझे गाउं घूमना बहुत पसंद है। बस फिर क्या था। संदीप और साज दोडों खुश हो गए। क्योंकि सहाप को सुनीता ने गाउं की बात करकी खुश कर जया था। अब संदीप का प्रमुशर पत्का था। शिक्षा कभी भी किसी भी गलती पर घबराना नहीं चाहिए। हो सकता है कि उस गलती की वज़े से आगे बड़ा फाइदा हो जाए।